बच्चो वेलकम बैक टू गनितंक हम लोग 15 ओक्टबर शिफ्ट वन का पेपर सॉल्फ कर रहे है इस सारे कोश्चन मेमरी बेज्ड है नाइन्थ कोश्चन यहाँ पे C वेक्टर, B वेक्टर, A वेक्टर और D वेक्टर सब दिया हुआ है और हमें निकालना है C minus A ठीक है तो dot B cross D यह पूछा गया है ठीक है तो सबसे पहली बात यह actually box product हो गया एक dot और एक cross को मतलब क्या होता है पता है आपको यह box निकालना है तो पेटो पहला रो होगा वो C minus A वेक्टर होगा तो चोली पहले C minus A वेक्टर निकाले तो C वेक्टर क्या है 2I minus J plus K ठीक है minus of A क्या है 3I plus J plus 5K तो यह हो जाएगा minus I minus 2J minus 4K ठीक है और B और D वेक्टर तो अल्रडी पता है हमें b vector दिया हुआ है i plus 2j minus 3k और d vector दिया है i plus k ठीक है so then यह जो हमें चाहिए है वो क्या हुआ एक box product हुआ तो determinant पहला रो क्या होगा यही c minus a का होगा तो minus 1 minus 2 minus 4 correct second 1 2 minus 3 third 1 0 1 अच्चा बच्चो यहां पर लग थी question यही structure है बट यह जो c, b, a, d की values अवा अलग थी तो क्या फरक पड़ता है न हमें practice करनी है तो कुछ बच्चे अगर बोलेंगे कि sir values तो अलग आई थी बगर बगर यह memory based है बच्चो ठीक है तो technique हमें समझनी है solve करेंगे minus 1 into यह जागा 2 minus 0 minus of minus 2 into ठीक है 1 plus 3 then minus 4 into ठीक है आप solve करोगे इसको तो minus 2 आएगा minus 2 plus 8 plus 8 तो answer comes out to be equal to 14 तो option D है न इसे solve करना है और option D मिलेगा आपको 9th question है ठीक है आपको 1 dot 1 cross मिला मतलब क्या triple product देखना है box product देखना है okay next question let a, b, c, b distinct non negative numbers if the vectors ठीक है are lie in a plane तीन vector दीए दे lie in a plane मतलब कोप लिना आ रहे बेटा अगर कोप लिना रहे मतलब box product क्या होगा इनका 0 होगा box product 0 मतलब determinant 0 होगा बेटा determinant x क्या है a, a, c, y है 101 और z है c, c, b this should be equal to 0 correct इसको solve करो बच्चो तो a, 0 minus c minus a, b minus c plus c, c minus 0 equal to 0 तो यह होगा minus a, c, ठीक है minus a, b plus a, c plus c square equal to 0 a, c और minus a, c cancel तो यहां से मिला c square equal to a, b मतलब क्या होगा कि a, c, b, r in geometric progression c बीच में होना चाहिए बत्चो यह धियान रखना है ठीक है options देखेंगा आप GP का option है लेकिन पहला नहीं second is the correct answer yes okay बच्चो तो lie in a plane का मतलब दियार कोपनार ठीक यह concept है next question inner triangle small a, small b यहने sides की lens दी है angle c भी दिया हुआ है और a minus b निकालना है बच्चो जब a minus b निकालना है c दिया होता है नो तो हमें Napier's analogy यूज करनी होती है यह click होचाना चाहिए यहने क्या होता है Napier's analogy सर tan of a minus b by 2 is equal to a minus b upon a plus b into cot of c by 2 बस formula अपला करने की बात होती है a का value root 3 plus 1 minus root 3 minus 1 divide by root 3 plus 1 plus root 3 minus 1 into cot of 60 by 2 ठीक है फिचे 60 ओक्य सर दीक है solve करोगे उपर में नीचे तो कुछ cancel कर दिया आपने दीके क्या आ रहा है उपर 2 नीचे 2 root 3 और cot 60 कितना होता है root 3 होता है सर सर चैनल हो गया तो what am I getting is tan of a minus b by 2 वान आ गया बच्चो इसका मतलब क्या a minus b by 2 45 आ गया correct a minus b कितना हो गया 90 degree तो a minus b पुछा गया था तो बच्चो यह formula पता होना चाहिए कुछ बच्चो बच्चो बोलेंगे सर formula नीच पता हो तो कुछ और नीच हो सकता है बच्चो इस question के लिए जब difference है अगर नहीं आता है तो अभी आप यह learn कर लो ठीक है एक नया formula आपने सिख लिया यह समझ लो आज ठीक है यही method easy है next यहापे ऐसे जिया था कि ax equal to b और यह सब पता करना था आपको ठीक है बच्चो यहापे यह तीन equations दी है और आपको x plus y plus z पूछा गया है ठीक है अगेन values different हो सकती है यहापे यहना बच्चो values different हो सकता है structure of question यही है ठीक है तो आप solve करोगे first row first column तो कैसे होगा यह 1 into x plus 0 into y ठीक है तो x plus z equal to 1 आएगा ठीक है पहला आप ऐसे करोगे और इसको equal to 1 से करोगे corresponding सारी चीज़े ऐसी करोगे तो minus x plus y equal to 1 and minus y plus z equal to 2 ऐसा होगा ठीक है अगर मैंने इन दोन्हों को add किया इन दोन equations को add किया तो क्या मिलता है देखिये minus x plus z equal to 3 मिलता है ठीक है add किया है दोनोंके equations को अब now we have x plus z equal to 1 minus x plus z equal to 3 ठीक है तो इन दोनों को अगर add करते हो बच्चो तो 2 z equal to 4 तो z का value 2 आगया जैसे z का value 2 आगए बच्चो तो हमें सारी values मिल जाएगी क्योंकि x क्या आजाएगा क्या आजाएगा देखिए x minus 1 आजाएगा y क्या आएगा 0 आएगा आएगा आप solve करिए therefore x plus y plus z is equal to minus 1 plus 0 plus 2 1 तो 1 is the correct answer ठीक है ऐसे solve करना था आपको इस तरह solve करना है बच्चो देखिए आप कैसे solve होता है यह ठीक ने तो